सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप एक college student हैं या फिर आप college में जस्ट जाने ही वाले हैं तो college में पढ़ाई करते करते आप साथ साथ भाई किसी जॉब को अगर आप ढूंढ रहे हैं तो किस तरह से आप जॉब ढूंढ सकते हैं, किस तरह की jobs आपको मिल सकती है, क्या पूरा प्रोसीजर होता है, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। और जितने भी college students हैं या college में जाने वाले हैं सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाली है, ठीक है। सो सबसे पहले देखिए, बात यह है कि भाई दो अलग-अलग तरह की कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं जो जॉब करते हैं college में पढ़ते हुए। एक वो होते हैं जिनको एक्सपीरियंस गेन करना होता है, यानी कि अपने सीवी के अंदर, रेज्यूमे के अंदर लिख सकें कि हमने ये एक्सपीरियंस लिया है, इस कंपनी में हमने काम किया हुआ है, ताकि उनका रेज्यूमे काफ़ी बढ़िया दिखे। दूसरे वो स्टूडेंट होते हैं जो वही सर्वाइव करने के लिए जॉब करते हैं कि college में पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन जो एक्सपेंसेस है किसी दूसरे शहर के अंदर रहने के लिए, या फिर जो college की फीस है, बुक्स है, या फिर ट्रैवल एक्सपेंसेस हैं, उन सभी को मैनेज करने के लिए कुछ स्टूडेंट जॉब करते हैं। तो दो डिफरेंट तरह की कैटेगरी के स्टूडेंट हो सकते हैं, एक वो जो सर्वाइव कर रहे होते हैं और दूसरे वो जिन्हें एक्सपीरियंस चाहिए होता है अपने सीवी रेज्यूमे के अंदर डालने के लिए, राइट। सबसे पहले क्लियर कर लीजिएगा कि भाई आप किस कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, वो आपको पता ही होगा। देन इसके बाद देखिए, अब बात करते हैं कि भाई किस तरह के आपके पास ऑप्शंस होते हैं। तो यहाँ पर जो तीन मेजर ऑप्शंस आपके पास होते हैं, या तो भाई आप जॉब कर सकते हैं, या फिर आप इंटर्नशिप कर सकते हैं, एंड या फिर आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं। मैं तीनों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो टेंशन की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आपके लिए कैटेगरी होती है जॉब की। जॉब का मतलब आप सभी को पता है आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो, लेकिन जॉब के अंदर भी दो आपकी सब कैटेगरीज हो सकती हैं। एक आप पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो, दूसरी आप फुल टाइम जॉब कर रहे हो। बट अगर आप एक college student है, रेगुलर college student है और आप भाई अटेंडेंस अपनी मेंटेन कर रहे हो college के अंदर, तो उस सिनेरियो के अंदर फुल टाइम जॉब आपके लिए नहीं हो सकती है, वो ऑप्शन आप बिल्कुल हटा दीजिएगा। दूसरा ऑप्शन आपके पास होता है पार्ट टाइम जॉब का। तो भाई पार्ट टाइम जॉब आप कर सकते हो, जहां पर हो सकता है कि, अ, आपकी जॉब है भाई, अ, इवनिंग टाइम शेड्यूल के अंदर हो, या फिर आपकी जो जॉब है वो सैटरडे संडे को होती हो। तो इससे जो पार्ट टाइम jobs होती है वो आप कर सकते हैं college लाइफ के अंदर, ठीक है। तो पार्ट टाइम जॉब आप कर सकते हैं। देन इसके बाद अगर हम बात करूं, फिर हम आ जाते हैं internships पर। तो internships बेसिकली क्या होती है? इंटर्नशिप का मतलब है कि भाई जब आप college के अंदर पढ़ाई कर रहे होते हो तो उसके बाद आपको jobs लेनी होती है, राइट। आप कैंपस प्लेसमेंट आपकी होती है, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट होती है, तो वहां पर इंटरव्यूअर के हाथ में आपका सीवी रेज्यूमे होता है कि भाई आपने कहां कहां पर क्वालिफिकेशन की है, क्या क्या पढ़ाई की है, कौन से सर्टिफिकेट्स आपके पास है, एंड उसके अंदर एक कॉलम होता है कि क्या इंटर्नशिप भी आपने की है। तो इंटर्नशिप का मतलब होता है कि आप किसी भी कंपनी में काम करते हो, लेकिन वहां पर आप काम सीखने के लिए काम करते हो, पैसे कमाओ नहीं कमाओ एक अलग पर्सपेक्टिव है, लेकिन काम सीखने के लिए आप काम करते हो तो उसको इंटर्नशिप बोलते हैं, राइट। तो इंटर्नशिप जो होती है बेसिकली वो आपके एक्सपीरियंस के लिए होती है कि अपने सीवी रेज्यूमे के अंदर लिख सको कि मैंने यहाँ पर इंटर्नशिप की हुई है। तो इंटर्नशिप भी अगेन दो तीन तरह की होती है। सबसे पहले भाई नॉन पेड इंटर्नशिप भी होती है, paid इंटर्नशिप भी होती है। और हाँ, एक चीज़ और की जो जॉब होगी वो तो आपकी पेड होगी होगी, बट इंटर्नशिप जो है वो आपकी नॉन पेड भी हो सकती है, यानी कि आपको पैसे नहीं मिलेंगे लेकिन आप काम करोगे बस एक्सपीरियंस लेने के लिए। एंड मोस्टली जो internships होती हैं college student के लिए वही नॉन पेड internships ही होती है, बहुत कम इंटर्नशिप होती है जहां पर आपको पैसे भी मिलते हैं। इसके साथ साथ देखिए कुछ paid internships भी होती है। पेड इंटर्नशिप में अगर मैं बात करूँ तो देखिए जैसे जितने भी टॉप बी स्कूल्स होते हैं वहाँ पर क्या होता है कि भाई जो स्टूडेंट इंटर्नशिप के लिए जाते हैं उनका स्पेसिफिक टाइम होता है कि भाई दो महीने तुम्हें इंटर्नशिप करनी ही करनी है और फुल टाइम इंटर्नशिप करनी है, college छोड़कर तुम सिर्फ सिर्फ काम ही करोगे। तो टॉप जो बिजनेस स्कूल्स होते हैं जैसे कि आई वगैरह हो गए, वहाँ पर इंटर्नशिप का एक प्रॉपर स्लॉट होता है कि इतने से इतने टाइम तक आपको इंटर्नशिप करनी ही करनी पड़ेगी और वहाँ पर पूरी पेड इंटर्नशिप होती है और एक महीने के भाई उनको करीब करीब तीन लाख चार लाख रुपए तक भी मिल जाते हैं क्योंकि आई के स्टूडेंट होते हैं। तो उस सिनेरियो के अंदर जो पेड इंटर्नशिप है वो भी स्टूडेंट्स को मिलती है। डिपेंड करता है किस college के अंदर आप पढ़ाई कर रहे हो या फिर किस तरह से आप ढूंढ रहे हो। अगर आप किसी अच्छे college में पढ़ाई नहीं भी कर रहे हो बट अगर आप अच्छे से इंटर्नशिप ढूंढोगे तो आपको पेड इंटर्नशिप मिलने के भी चांसेस होंगे, राइट। तो इस तरह से इंटर्नशिप इंटर्नशिप जो है वो भी आपकी पेड हो सकती है, नॉन पेड हो सकती है। इसके अलावा अगेन आपकी पार्ट टाइम इंटर्नशिप हो सकती है, फुल टाइम इंटर्नशिप हो सकती है। डिपेंड करता है आपका college आपको अलाउ करता है या फिर नहीं करता है फुल टाइम इंटर्नशिप करने के लिए। तो इस तरह से ये जो internships है ये आप कर सकते हैं। Then इसके बाद लास्ट में आपके पास ऑप्शन होता है फ्रीलांसिंग का। अब फ्रीलांसिंग बेसिकली क्या है? फ्रीलांसिंग का मतलब ये है कि भाई मान लीजिए किसी भी कंपनी को कोई प्रोजेक्ट देना है, किसी भी स्टूडेंट को या किसी को भी, तो आपके अंदर अगर वो पर्टिकुलर स्किल सेट है, मान लीजिए किसी कंपनी को वीडियो एडिटर चाहिए और अगर आप वीडियो एडिटिंग बहुत ही बढ़िया करते हो, आपको पता है यार ये स्किल सेट मेरे पास है, तो आप भाई मतलब जो फ्रीलांसिंग काम है वो आप कर सकते हो। प्रोजेक्ट आप ले सकते हो किसी कंपनी से क्या ये प्रोजेक्ट मैं ले रहा हूँ और ये प्रोजेक्ट मैं इतने टाइम से इतने टाइम के अंदर आपका कंप्लीट कर दूंगा। तो फ्रीलांसिंग भी आप कर सकते हो अगर आपके पास कोई पर्टिकुलर स्किल सेट और कंपनी को स्किल सेट चाहिए तो, तो प्रोजेक्ट बेस्ड आप काम कर सकते हैं। तो ये ऑप्शंस आपके पास थे। इसके बाद हम लोग बात करते हैं भाई कितनी आपको मतलब ऑलमोस्ट अमाउंट मिल सकता है अगर आप ये काम करते हैं तो। और इसके बाद हम बात करेंगे कि किस तरह से आप इन सारी की सारी jobs को, इंटर्नशिप को, फ्रीलांसिंग वगैरह को आप किस तरह से ढूंढ सकते हैं। सबसे पहले देखिए जहाँ तक बात है कि भाई कितना आपको जो आपके चार्जेस आपको मिल सकते हैं, कितना आपको सैलरी आपको मिल सकती है। तो देखिए नॉन पेड के अंदर तो आपको पता है यार कोई पैसा आपको मिलने ही नहीं वाला है नॉन पेड अगर आप इंटर्नशिप कर रहे हैं तो। बट अगर आप पेड इंटर्नशिप कर रहे हैं, और मैं किसी टॉप बी स्कूल की बात नहीं कर रहा हूँ भाई, कोई आई I am Ahmedabad की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक नॉर्मल college की बात कर रहा हूँ। तो अगर आप एक नॉर्मल college के अंदर पढ़ाई कर रहे हो और आप एक पेड इंटर्नशिप कर रहे हैं तो भाई ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है आपको। आठ हज़ार से लेकर के दस हज़ार के बीच आपको एक महीने की सैलरी जो आपकी मिल सकती है। और ये सिर्फ एक इंटर्नशिप की सैलरी होती है, इंटर्न बोलते हैं, इंटर्न अगर आप बनोगे तो इतनी सैलरी आपको मिलेगी ऑलमोस्ट, ठीक है। इसके अलावा मान लीजिए आप कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं तो पार्ट टाइम जॉब के अंदर भी आपको दस हज़ार से लेकर बारह हज़ार के आसपास आपको सैलरी मिल सकती है अगर आपको ठीक ठाक जॉब मिल रही है तो, क्योंकि पार्ट टाइम के अंदर या फिर paid internships के अंदर इतनी ही सैलरी होती है। अगर आप टॉप बी स्कूल के अंदर पढ़ाई कर रहे हो, वहाँ पर कंपनीज खुद आ रही है इंटर्नशिप देने के लिए तो अलग बात है, बाकी आपको इतना ही मिलता है, ठीक है। इसके अलावा जहाँ तक बात है फ्रीलांसिंग की, तो वहाँ पर कोई लिमिट नहीं है भाई। मान लीजिए किस तरह का स्किल सेट आपके पास है और उस कंपनी को पर्टिकुलरली किस तरह का स्किल सेट चाहिए, उनको वेबसाइट बनानी है, आपको वेबसाइट बनानी आती है, तो भाई वो एक पूरा ही अलग चीज़ है। तो उसके अंदर कोई ऐसी लिमिट नहीं है, किसी का स्किल सेट डिफरेंट हो सकता है, किसी का प्रोजेक्ट डिफरेंट हो सकता है, तो उसके बेसिस पर कोई भी पैसे आपको मिल सकते हैं। तो इस तरह से पूरा का पूरा जो आप बोल सकते हैं कि भाई आपकी जो सैलरी है वो इस तरह से रहती है jobs की, इंटर्नशिप की, जो कि काफ़ी कम है एक college स्टूडेंट के लिए। बट एक college स्टूडेंट जो भाई डेली एक्सपेंसेस कर रहा है, बहुत ही छोटे छोटे से एक्सपेंसेस हैं, उसके लिए काफ़ी ठीक है।
राइट, उस पर्सपेक्टिव में तो ये आपको मिल सकता है। बाकी अब बात आती है कि आप किस तरह से ढूंढ सकते हो इन jobs को, किस तरह से आपको internships मिल सकती है। तो यहाँ पर भी मेरे पास ना तीन ऑप्शंस है, मैं आपको तीन ऑप्शंस बताऊंगा। बट सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ भाई इतना आसान काम नहीं जितना आप सोच रहे हो, ठीक है। तो मेहनत तो आपकी लगेगी बट मुश्किल भी नहीं है, मतलब कि मतलब, अ, मतलब नामुमकिन नहीं है, ठीक है, कि आपको मिल ही नहीं पाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, बट हाँ मुश्किल है थोड़ा सा। तो देखिए अगर मैं बात करूँ कि आप किस तरह से ढूंढ सकते हैं, तो तीन ऑप्शन हैं यहाँ पर। सबसे पहला ऑप्शन है कि आप भाई जो आजकल जितनी भी टेक्नोलॉजी आई उसका आप यूज़ कीजिए। भाई वेबसाइट्स बहुत सारी हैं, ऐप्स बहुत सारी हैं, उन पर आप रजिस्टर कर लीजिए। जैसे कि मान लीजिए लिंक्डइन है, वहाँ से आप ढूंढ सकते हो, या फिर मान लीजिए नौकरी डॉट कॉम है, वहाँ से आप ढूंढ सकते हो, या फिर इंटर्नशाला है, internships वगैरह आपको करनी है, वहाँ से आप ढूंढ सकते हो। तो इतने सारे ऑप्शंस आपके पास है। ये तो मैंने तीन ही बताया भाई, हज़ारों ऑप्शंस आपके पास मिल जाएंगे आपको ऑनलाइन। तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ पर आप रजिस्टर कर सकते हैं, वहाँ पर आप ढूंढ सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपके पास होगा, ठीक है। और उसके अंदर क्या होता है, जैसे आप लिंक्डइन यूज़ कर रहे हो तो लिंक्डइन पर आपका अगर प्रोफाइल है तो वहाँ पर काफ़ी सारी जो कंपनीज होती है उनके भाई एच आर मैनेजर्स की प्रोफाइल होती है, उनका फॉलो कर सकते हो। कोई भी इंटर्नशिप आती है पार्ट टाइम वगैरह या फिर किसी भी तरह की, तो वो डाल देते हैं वहाँ पर। और अगर आपको लगता है कि हाँ मैं इसके अंदर एलिजिबल हूँ, मैं करना चाहता हूँ, तो आप कर सकते हैं। तो लिंक्डइन काफ़ी बढ़िया होता है कनेक्शंस बनाने के लिए, राइट। इसके अलावा नौकरी डॉट कॉम वगैरह भी है, इंटर्नशाला वगैरह भी है, तो वो भी आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन रहेगा। तो, तो ये तरीका हो गया कि भाई आप टेक्निकल टेक्नोलॉजी का यूज़ करके आप इस तरह से आप काम कर रहे हो। दूसरा आपका तरीका होता है रेफरेंसेस का। अगर आपका कोई सीनियर है जो आपके काफ़ी टच में है और आपसे मतलब, अ, काफ़ी बढ़िया बढ़िया कंपनीज में काम भी कर रहा है, कर रही है, तो अगर आपका कोई सीनियर है और वो आपको रेफरेंसेस के थ्रू अगर किसी कंपनी के अंदर भाई पार्ट टाइम जॉब वगैरह दिलवा सकता है, पार्ट टाइम इंटर्नशिप दिलवा सकता है, पेड इंटर्नशिप, नोट पेड जो भी दिलवा सकता है, या फ्रीलांसिंग का कोई प्रोजेक्ट दिलवा सकता है, तो आप रेफरेंसेस के थ्रू काम ले सकते हैं। सिर्फ सीनियर ही नहीं, आपका कोई भी नोन हो, आपका कोई अंकल हो, कोई दूसरा कोई इंसान हो जो बढ़िया कंपनीज के अंदर काम कर रहा हो और वो आपको कोई रेफरेंस के थ्रू कहीं पर जॉब लगवा सकता है, तो वो भी एक ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। तीसरा फिर ऑप्शन होता है कि मान लीजिए भाई आप, आपको किसी कंपनी के अंदर जाना है, मुझे तो इसी कंपनी के अंदर काम करना है, तो आप डायरेक्टली कंपनीज को मेल भी डाल सकते हैं कि मैं आपकी कंपनी को फॉलो कर रहा हूँ, मुझे इस प्रोफाइल के लिए यहाँ पर इंटर्नशिप करनी है और मैं काम करना चाहता हूँ, काम सीखना चाहता हूँ, सीखना चाहती हूँ। तो इस तरह से अगर आप पूरी पूरी मेल डाल दोगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि भाई वो आपको इंटर्नशिप दे देते हैं। और देखिए कि कोई भी कंपनी, मान लीजिए आप किसी कंपनी के लिए काम कर रहे हो, लेकिन हाँ अगर आपका पास भी स्किल सेट होना ज़रूरी है, ऐसा नहीं कि आपका स्किल सेट नहीं है और आप बस सोच रहे हो कि किसी में काम मिल जाए तो ऐसा नहीं हो पाएगा। बट मान लीजिए अगर आप किसी भी कंपनी को मेल करते हैं, आपके पास पर्टिकुलर स्किल सेट भी है जो उस कंपनी को चाहिए, तो कोई भी कंपनी आपको इंटर्नशिप क्यों नहीं देगी भाई। फ्री में अगर कोई काम कर रहा है किसी कंपनी के लिए एक्सपीरियंस लेने के लिए, या फिर बहुत कम पैसे ले रहा है, पेड इंटर्नशिप कर रहा है, तो कोई भी कंपनी आपको काम देने के लिए तैयार हो जाएगी, बशर्ते कि आपके पास वो स्किल सेट होना चाहिए, राइट। तो तीन तरह के तरीके हैं, आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करके ऐप्स वगैरह यूज़ करो, वेबसाइट्स वगैरह यूज़ करो, वहाँ से आप जाओ, रेफरेंसेस के थ्रू आप जाओ। इसके अलावा आप डायरेक्टली मेल कर सकते हो, डायरेक्टली आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं। और बहुत बार काफ़ी सारे सिनेरियोज के अंदर ऐसा भी होता है कि भाई कुछ स्टूडेंट होते हैं जो इंटर्नशिप कर रहे होते हैं college के अंदर, और college खत्म होने के बाद वही कंपनी उनको फुल टाइम जॉब भी दे देती है, उनके काम से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होकर के हाँ भाई तुमने बढ़िया काम किया, तुम फुल टाइम जॉब यहीं पर करो।
तो ऐसे सिर्फ एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे एग्जांपल्स ऐसे हमारे सामने आते हैं, ठीक है। तो इंटर्नशिप का काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है। तो इस तरह से आप ये काम कर सकते हो। बाकी अगेन वही बात है कि भाई मतलब, अ, नामुमकिन तो कुछ भी नहीं है, बट बहुत ईजी भी नहीं है कि आप सोच रहे हो कि यार college में जाते हैं चुटकी बजाते हैं कुछ कहीं ना कहीं जॉब, जॉब मिल ही जाएगी, तो ऐसा भी नहीं है। बट मेहनत आपको करनी पड़ेगी, डेफिनेटली आप कर सकते हो, बहुत सारे लोग करते हैं और यही एक तरीका है जिससे आप काम ढूंढ सकते हो। दूसरा कोई भी तरीका नहीं है कोई आपको भाई फर्जी कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश करेगा कि भाई तीन बंदे अपने नीचे लगाओ, वो तीन बंदे अपने नीचे तीन लगाएंगे, M L M L M company समझा देंगे, नेटवर्क मार्केटिंग, भाई उन सब चीज़ों से बचने की कोशिश करना, जो रियल jobs हैं वो करने की कोशिश करना, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। <laughs> सो ये समझाना था मैंने आप, मुझे आपको, और बाकी, अ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।